Welcome back to our channel inside medical education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Graphites नामक homoeopathic medicine का इस्तेमाल किन किन बीमारियों से निजात पाने के लिए किया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Graphites ग्रेफाइट से तैयार की जाने वाली एक बहुत ही महत्वपूर्ण एंटीसोरिक यानी कि खाज खुजली नाशक दवाई है। अगर किसी मरीज़ के चेहरे का रंग साफ हो तथा उसके शरीर में बार बार स्किन अफेक्शन जैसे दाद, खाज, खुजली या और तरह तरह के स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम आती रहती हो और उसके साथ साथ कब्ज़ की भी समस्या रहती हो, तो वैसे मरीज़ों के लिए Graphites एक ख़ास दवा मानी जाती है। वहीं दूसरी तरफ यदि शरीर के इंटरनल डिसऑर्डर यानी कि अंदरूनी बीमारी की वजह से यदि बाहरी तरफ यानी कि स्किन में किसी भी तरह की परेशानी या किसी भी तरह का लक्षण प्रकट हो रहा हो तो Graphites उसके लिए एक ख़ास दवा माना गया है। इसका पेशेंट बहुत ही लजालू तथा डिसीजन सही से नहीं ले पाता है और इसके लिए म्यूजिक अनबियरेबल होता है। इसके अतिरिक्त एपिस्टैक्सिस यानी कि नकसीर तथा माइग्रेन के केस में भी यह दवा बहुत ही लाभकारी होता है। इसके आई सिम्टम्स की अगर बात करें तो आर्टिफिशियल लाइट्स इसे सहन नहीं होता है तथा ऐसे मरीजों की आईलिड पर एक्जिमा और उसमें फिशर डेवलप हो जाते हैं। इसके ईयर सिम्टम्स के अंतर्गत कान के पीछे की जगह तर यानी कि गीली होती है और उसमें फुंसियाँ निकलने लगते हैं। कानों में सिसकारी की आवाज़ें आना, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के ऊपर थीन वाइट स्केली मेम्ब्रेन का ग्रोथ होना, ये सभी इसका एक खास ईयर सिम्टम्स माना गया है। इसके नोज सिम्टम्स के अंतर्गत सूंघने की शक्ति असाधारण तौर पर बढ़ जाती है और ऐसे व्यक्ति फूलों के गंध को सहन नहीं कर सकता है। मुंह के आसपास और ठुड्डी पर तर एक्जिमा भी इसका एक खास लक्षण माना गया है। इसके मरीजों को कॉन्स्टिपेशन की समस्या होती है तथा स्टूल सख्त और म्यूकस मिक्स होता है। द्वार में भारी पीड़ा तथा डंक लगने जैसा दर्द और खुजली होता है। हेमरॉइडल वेन फूली हुई होती है। मलांत्र यानी कि रेक्टम में फिशर की कंडीशन का डेवलप होना भी इस मेडिसिन का एक खास लक्षण माना गया है। हालांकि ये लक्षण और भी कुछ मेडिसिन में पाई जाती है जैसे कि रटानिया और पायोनिया। इसके स्टूल तथा यूरिन दोनों से ही खट्टी गंध आती है। इसके लिकोरिया के अगर कैरेक्टर की बात करें तो पेल, स्कैंटी, थीन, प्रोफ्यूज और एक्सकोरेटिंग कैरेक्टर का होता है। ओवेरी, निप्पल तथा मेमोरी ग्लैंड कठोर हो जाते हैं, यानी इसके कैंसरस कंडीशन को दूर करने के लिए भी Graphites का इस्तेमाल बआसानी किया जा सकता है। इसके अगर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स की बात करें तो छाती में सुकड़ाव आए यानी कि कॉन्स्ट्रिक्शन की फीलिंग हो तथा स्पाज्मोडिक अस्थमा और जिसके वजह से दम घुटने लगे, छाती के बीचों बीच दर्द हो और उसके साथ साथ खांसी भी आए। Graphites के मरीजों के उंगलियों के नाखून मोटे और खुरदरे तथा पाँव के नाखून बड़े और चूर चूर यानी कि ब्रिटल हो जाते हैं तथा नाखून की खूबसूरती खत्म हो जाती है। हाथों के उंगलियों के सिरे पर गहरे चीर पड़ जाते हैं। इसके स्किन सिम्टम्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि यह स्किन के बहुत सारे परेशानियों को दूर कर सकता है। इसकी स्किन खुरदुरी, हार्ड तथा वह हिस्सा बहुत ही खुश्क होता है जहां एक्जिमा नहीं होता। कीलॉइड और फाइब्रोमा के अर्ली स्टेज में Graphites का इस्तेमाल करके इससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट हासिल किए जा सकते हैं। इसके अतिरिक्त gouty nodosities, cracked nipple, pimples, acne, इन सभी कंडीशन को दूर करने के लिए भी इस मेडिसिन को इस्तेमाल में लाया जाता है। इसके अगर मॉडलिटीज़ की बात करें तो गर्मी से रात्रि के समय इसकी परेशानी बढ़ती है, जबकि अंधेरे में तथा कपड़ा लपेटने से इसकी परेशानी घटती है। अगर इसके रिलेशनशिप की बात करें तो argentum nitricum, causticum, hepar sulphur, tuberculinum, arsenic album इसका कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडी माना जाता है। आप graphites ke lakshan की तुलना पेट्रोलियम, सीपिया, सल्फर और फ्लोरिक एसिड से कर सकते हैं। So friends, this is the video on symptomatology of graphites. Hopefully this video will be helpful for you. Thank you for watching.